Hello student, Pradeep Giri update channel में आपका स्वागत है। MHT-CET के चैप्टर हमने स्टार्ट किए थे और नेक्स्ट चैप्टर MHT-CET में हम शॉर्ट रिवाइज करने वाले हैं, that is a magnetism. कौन सा चैप्टर हम रिवाइज करने वाले हैं? मैग्नेटिज्म। तो मैग्नेटिज्म स्टडी करने से पहले हमें थोड़ा बहुत मैग्नेटिज्म का डेफिनेशन पता होना चाहिए। मैग्नेटिज्म किसे कहते हैं? तो एक ये प्रॉपर्टी है सर्टन सब्सटेंस की, जिसकी वजह से वो सब्सटेंस कुछ मेटल को अट्रैक्ट करता है, लाइक निकेल, कोबाल्ट, आयरन, इनको अट्रैक्ट करने की property. That property is known as a magnetism, the phenomenon of a attracting magnetic material like iron, cobalt, nickel. ऐसे मटेरियल को अट्रैक्ट करने की प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं? मैग्नेटिज्म। और ऐसे जो सब्सटेंस होते हैं जो को आयरन, कोबाल्ट और निकेल को अट्रैक्ट करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? मैग्नेट। उसे हम क्या कहते हैं? मैग्नेट। ओके, उसे हम कहते हैं मैग्नेट। अब मैग्नेट के बारे में आपको तो पता है, it is जो मटेरियल मैग्नेटिज्म प्रॉपर्टी पजेस करता है, that is that substance is known as a magnet. अब मैग्नेट दो टाइप के होते हैं, एक होता है नेचुरल मैग्नेट लाइक मैग्नेटाइट और earth is a natural magnet, और दूसरा होता है आर्टिफिशियल मैग्नेट। दूसरा क्या होता है? आर्टिफिशियल मैग्नेट, जो हम बनाते हैं बार मैग्नेट, हॉर्सशू मैग्नेट, ये सारे क्या है? आर्टि-, आर्टिफिशियल मैग्नेट है। अब मैग्नेट के पास कुछ प्रॉपर्टीज होती है, properties of magnet, properties of magnet. Magnet के पास कौन कौन सी प्रॉपर्टी होती है? तो फर्स्ट उनके पास होता है अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी। फर्स्ट क्या होती है? Attractive property. Attractive property means ये मटेरियल जैसे कि आयरन, निकेल, कोबाल्ट, इनको क्या करता है? ये अट्रैक्ट करता है। ओके, सेकेंड होता है directive property. Directive property means अगर हम मैग्नेट को टाई करते हैं थ्रेड से और ऐसा रख देंगे तो वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में क्या होता है? स्टेबल रहता है। नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में स्टेबल रहता है, इसीलिए उसके पास डायरेक्शन वाली, डायरेक्शन दिखाने की प्रॉपर्टी होती है, that is known as a directive property. Then third, इसमें पोल एग्जिस्ट करते हैं, पोल एग्जिस्ट करते हैं मीन्स यहाँ दो पोल होते हैं इसमें, कौन से कौन से? North pole and south pole.
तो इसमें दो पोल होते हैं, इसलिए इसे डाइपोल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डाइपोल कहा जाता है। North seeking pole is known as a north pole and south seeking, south direction seeking pole is known as a south pole. तो ये आपको पता है मैग्नेट के पास दो पोल होते हैं, north pole and south pole. Then उसके बाद जो प्रॉपर्टी आती है, like pole repel each other. Like pole क्या करते हैं? रिपेल करते हैं। Means north north south south एक साथ आ गए, नॉर्थ और नॉर्थ पोल एक साथ आ गए तो ये क्या करेंगे? रिपेल करेंगे। या साउथ साउथ पोल एक साथ आ गए तो क्या करेंगे? रिपेल करेंगे। And unlike pole attract each other, क्या करते हैं? अट्रैक्ट। मीन्स नॉर्थ और साउथ एक साथ आ गए तो क्या करेंगे? ये दोनों अट्रैक्ट करेंगे। तो ये प्रॉपर्टी आपको पता है। Then magnet को अगर हम छोटे छोटे पीसेस में या उसको ब्रेक करते हैं तो नॉर्थ और साउथ पोल को हम सेपरेट नहीं कर सकते, तो ये हमेशा डाइपोल में ही रहेगा, हमेशा क्या रहेगा? डाइपोल में ही रहेगा। Then magnet iron cobalt nickel को क्या करता है? अट्रैक्ट करता है। Then magnet को पहचानने के लिए जो प्रॉपर्टी होती है वो अट्रैक्शन नहीं होता, that is या रिपल्शन नहीं होता, ठीक है। तो मैग्नेट को पहचानने के लिए हमें कौन सी प्रॉपर्टी चाहिए? रिपल्शन प्रॉपर्टी चाहिए। अट्रैक्शन प्रॉपर्टी से पहचान नहीं सकते क्योंकि आयरन निकेल कोबाल्ट को भी ये अट्रैक्ट करता है। तो जहां रिपल्शन होता है वहां हमें पता चलता है कि ये मैग्नेटिक मैग्नेट है, मटेरियल नहीं है, ठीक है। मैग्नेट को पहचानने की प्रॉपर्टी कौन सी होती है? रिपल्शन। ओके, तो ये समझ में आ गया। नेक्स्ट, इसके बाद आता है पोल स्ट्रेंथ। नेक्स्ट क्या आता है हमारा? Pole strength. Okay, pole strength के बारे में आपको पता होगा। The strength of magnetic pole is known as a, means कितने स्ट्रांगली अट्रैक्ट करता है सब्सटेंस को या कितने वीकली अट्रैक्ट करता है, ये किस पे डिपेंड करता है? पोल पे, क्योंकि सारा जो स्ट्रेंथ होता है मैग्नेट का वो पोल पे होता है। Okay, so pole strength, pole strength का फॉर्मूला आपको पता होगा। पोल स्ट्रेंथ के लिए हमने मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। तो पहले मैं जनरली आपको ये फॉर्मूला बता देता हूँ। पोल स्ट्रेंथ का एक फॉर्मूला है M is equal to F by B, जो इलेक्ट्रिक फील्ड वाला फॉर्मूला होता है वैसे ही एक ये फॉर्मूला होता है पोल का। और दूसरा फॉर्मूला जो हम आगे भी सीखेंगे that is M is equal to capital M by two L, capital M by two L. तो pole strength is nothing but a magnetic dipole moment. M क्या होगा? Magnetic dipole moment, magnetic dipole moment.
और two L distance between two pole, distance between two poles. तो ये फॉर्मूला हमने स्टडी किया है। तो ये फॉर्मूले आपको पोल स्ट्रेंथ के पता होने चाहिए। इसका यूनिट होता है एम्पियर मीटर, याद रखना है क्या यूनिट होता है, एम्पियर मीटर, ठीक है। It is a scalar quantity, ये है स्केलर क्वांटिटी और ऐसा यूनिट एम्पियर मीटर, ठीक है, पोल स्ट्रेंथ। देन मैग्नेट में पोल होते हैं तो उसका पोल स्ट्रेंथ होता है, ये हमने स्टडी कर लिया। तो यहाँ होंगे हमारे दो पोल और इनके पास अट्रैक्टिव और अट्रैक्ट करने की या फिर अपोज करने की प्रॉपर्टी होगी, that is known as a pole strength. Then एक लाइन होता है जो दो पोल में से पास करती है, इसे हम क्या कहते हैं, axis. Line passing through the poles of magnet is known as a axis. And line perpendicular to and passing through the centre of magnet, line जो परपेंडिकुलर होती है और सेंटर से पास होती है उसे हम क्या कहते हैं, equator, that is known as a equator. तो एक्सिस और इक्वेटर वाला कंसेप्ट भी आपको समझ में आ गया। देन उसके बाद आते हैं मैग्नेटिक डायपोल, मैग्नेटिक डायपोल, ठीक है, मैग्नेटिक डायपोल। मैग्नेटिक डायपोल किसे कहा जाता है? Two equal and opposite pole separated by the finite distance. Okay, dipole moment, magnetic dipole moment, two equal, यहाँ मोमेंट भी लिख लेते हैं, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, ठीक है। इसे हम कैपिटल एम से इंडिकेट करेंगे। Two equal and opposite poles, two equal and opposite poles separated by finite distance, finite distance जिसे हम कहते हैं 2L, जिसे हम कहते हैं 2L। ओके, 2L को कहा जाता है मैग्नेटिक लेंथ भी कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है, मैग्नेटिक लेंथ, ठीक है। Two equal and opposite pole separated by the finite distance. तो डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला होगा m is equal to small m into 2L small n, where m is a pole strength and it is a 2L।
तो इसमें ये डायपोल होता है और ये होता है डायपोल मोमेंट। डायपोल क्या होता है? Two equal and opposite pole separated by the finite distance is known as a magnetic dipole. And magnetic dipole moment को फिर pole strength into two L के फॉर्मूला से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो डायपोल समझ में आ गया, डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला समझ में आ गया। इसका और एक फॉर्मूला है इन टर्म्स ऑफ टॉर्क, ये हो गया हमारा एक फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला है torque is equal to M B sine theta. तो इसमें से भी हम एम का फॉर्मूला निकाल सकते हैं, इसमें से भी हम एम का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। M is equal to torque divided by B sine theta, ये भी याद रखना है। तो ये फॉर्मूला भी हमें अप्लाई होगा। देन थर्ड एक फॉर्मूला है for coil, number of turns, coil होगा या सोलोनाइड होगा, उसके लिए फॉर्मूला अप्लाई होता है magnetic dipole moment M is equal to M is equal to N I A, where N is a number of turns, I current flowing through coil and A is a cross section area. A is a cross section area. क्या कहा मैंने? N number of turns of coil, I current flowing through coil and A area, area of cross section of coil. ठीक है, ये कॉइल के लिए मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा, ठीक है। देन यहाँ टू एल का वैल्यू क्या होता है? Two L is nothing but a magnetic length and distance between two pole, distance between two pole, और इसी, इसी को कहा जाता है मैग्नेटिक लेंथ, ओके। और actual length of magnet, magnet का जो एक्चुअल लेंथ होता है, ये पोल के बीच का लेंथ क्या होता है? टू एल, इसे कहा जाता है मैग्नेटिक लेंथ। और जो एक्चुअल लेंथ होता है पूरा, उसे क्या कहा जाता है? ज्योमेट्रिकल लेंथ, उसे क्या कहा जाता है? ज्योमेट्रिकल लेंथ, ठीक है। दोनों में रिलेशन है, हमें पता है एक्चुअल लेंथ और ज्योमेट्रिकल लेंथ में। So magnetic length is equal to, magnetic length is equal to five by six geometrical length. ये फॉर्मूला भी हमें पता है, इलेवेंथ में हमने स्टडी किया, ठीक है। तो यहाँ सारे कंसेप्ट ऑलमोस्ट मैग्नेट के और मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के कंप्लीट हो चुके हैं। इसका SI unit, SI unit ampere metre square, क्या होता है? एम्पियर मीटर स्क्वायर और न्यूटन मीटर पर टेस्ला, ये भी यूनिट होता है न्यूटन मीटर पर टेस्ला। और थर्ड होता है या जूल पर टेस्ला, जूल पर टेस्ला, ये भी यूनिट होता है, ठीक है।
joule per tesla. ठीक है, ये समझ में आ गया। तो ये सारे यूनिट है और इसका dimension L two A one, dimension क्या होता है एल टू ए वन। ठीक है, तो ये हो गया magnetic dipole and magnetic dipole moment का कंसेप्ट। ओके, नेक्स्ट कंसेप्ट पे आते हैं, that is bar magnet equivalent to solenoid. Okay, bar magnet is equivalent to solenoid. तो बार मैग्नेट और सोलेनॉइड क्या होता है, इक्विवेलेंट होते हैं। Bar magnet and solenoid equivalent होते हैं। अब आपको सोलेनॉइड के बारे में पता है, सोलेनॉइड इस तरह से कॉइल होता है, इसे कहा जाता है सोलेनॉइड। ओके, अगर इसमें से करंट फ्लो कर रहा है आई, इसका लेंथ है एल, ठीक है, लेंथ है इसका एल, और इसमें से करंट फ्लो कर रहा है एल, और N is a number of turn, N is a number of turn, so I is a current, current through coil and L is a length of solenoid, length of solenoid, A is a cross section area, A is a cross sectional area of solenoid. Then okay, magnetic dipole moment of each turn, magnetic dipole moment of each turn means single turn के लिए, अगर ये सिंगल टर्न लेते तो उसके लिए डाइपोल मोमेंट क्या होगा, I into A. So magnetic dipole moment for solenoid, for solenoid, अब सोलेनॉइड में कितने टर्न्स होते हैं, एन टर्न्स होते हैं, तो ये होगा एन आई ए, ये क्या होगा N I A, total number of turns. ठीक है, ये समझ में आ गया। Then magnetic field produce by solenoid mu zero N I, ये फॉर्मूला हमने स्टडी किया है, mu zero N I, but हमें पता है N I is equal to H, N I is equal to H magnetic intensity, तो यही फॉर्मूला क्या होगा, B is equal to mu zero H, ये भी फॉर्मूला हमने स्टडी किया है। देन सोलेनॉइड के एक्सिस पे अगर हमें फाइंड आउट करना है, अब magnetic field along axis, magnetic field along axis, तो ये बार मैग्नेट है, अलोंग एक्सिस भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तो फॉर्मूला हमें पता है, जनरली इससे ही प्रूव किया है। So magnetic field along axis, तो सेम फॉर्मूला है हमारे, mu zero upon four pi two M वाला फॉर्मूला आपको याद है। एम के फॉर्म में नहीं लिखना है तो उसके एन आई ए में लिख देते हैं। इसको किसमें लिखते हैं, पहले एन आई ए में लिख देते हैं, that is equal to two N I A upon R cube. या फिर हम इसका कैसे लिखेंगे, mu zero upon four pi two M upon R cube. ठीक है, तो ये हमारे फॉर्मूले है इसके लिए। Then आप सोलोनाइड या बार मैग्नेट क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक इंडक्शन। तो मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक इंडक्शन को दिखाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, magnetic lines of force, magnetic lines of force. तो magnetic lines of force short में एक्सप्लेन करेंगे हम। Okay, magnetic lines of force, magnetic lines of force क्या होता है? ओके, ये जो लाइंस होती है उसकी कुछ प्रॉपर्टी होती है, नॉर्थ से स्टार्ट होती है, साउथ पे एंड होती है, परपेंडिकुलर नॉर्थ या परपेंडिकुलर स्टार्ट होती है और परपेंडिकुलर ही एंड करती है। ये दोनों कभी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते, अगर क्रॉस कर देंगे तो दो डायरेक्शन होगा। Then tangent draw to the magnetic lines of force give the direction of magnetic field. तो ये सारी प्रॉपर्टी इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे सेम है। ओके, अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो लाइंस कैसे रहेंगे, पैरेलल और इक्विडिस्टेंस, पैरेलल और इक्विडिस्टेंस रहेंगे। अगर लाइंस ज़्यादा होंगी तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग या मैग्नेटिक इंडक्शन ज़्यादा, अगर लाइन वाइडली सेपरेट होगी तो मैग्नेटिक इंडक्शन कम। तो ये सारी प्रॉपर्टीज इलेक्ट्रोस्टैटिक की इलेक्ट्रिक लाइन जैसे ही है। ठीक है, तो ये समझ में आ गया, ये है मैग्नेटिक लाइंस। Then उसके बाद आता है Gauss law, Gauss law of magnetism. देखो मैग्नेट में दो पोल होते हैं, मैग्नेट में दो पोल होते हैं और दो पोल को हम सेपरेट नहीं कर सकते। तो अगर हम मैग्नेट को क्लोज करते हैं, शॉर्ट मैग्नेट को क्लोज करते हैं किसी भी सरफेस में, तो इसमें जितनी लाइंस बाहर जाएंगी उतनी लाइंस क्या होगी, अंदर आएगी। So total magnetic flux is equal to zero, zero. Total magnetic flux is equal to zero. तो गॉस लॉ क्या कहता है, बी डॉट हमारा D S, magnetic flux passing through the close area is equal to zero, क्योंकि मैग्नेट में मोनोपोल नहीं एग्जिस्ट करता, डायपोल होता है, इसलिए जितनी लाइन बाहर जाएंगी उतनी लाइन अंदर आएगी। तो टोटल आंसर क्या होगा, गॉस लॉ का जीरो होगा। ठीक है, देन मैग्नेटिक फ्लक्स का ये फॉर्मूला या गॉस लॉ हमें समझ में आ गया। देन उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड और magnetic induction due to bar magnet. Okay, magnetic induction at a point due to bar magnet. चलो अगर हम बार मैग्नेट, सो पहला, पहला पॉइंट है एक्सियल लाइन पे अगर पॉइंट होगा, okay, point on, point on axis, point on axis. तो हमारे पास मैग्नेट है, ठीक है, दो पोल है नॉर्थ एंड साउथ, इसमें से जो लाइन पास होता है उसे हम क्या कहते हैं, एक्सिस। ये हमारा एक्सिस है और इस पी पॉइंट पे हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है। तो यहाँ एक मैग्नेटिक फील्ड रहेगा बी वन और बी टू, तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड हमें यहाँ से फाइंड आउट करना है। तो total magnetic field along axis B A is equal to mu zero upon four pi, mu zero upon four pi two M R, two M R divided by R square plus L square by whole square और होल स्क्वायर। ये हमारा फॉर्मूला है, M square sorry dot two M R R square minus L square whole square. ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है जो पहले हम फाइंड आउट करते हैं। अगर हम कंडीशन अप्लाई करते हैं if R is very very greater than L, तो एल को हम निगलेक्ट कर देते हैं, then B A is equal to mu zero upon four pi two M upon R cube, ये फॉर्मूला आता है। ठीक है, then next point on equator, point on equator और equatorial line. So equatorial line पे अगर हम पॉइंट लेते हैं, हमारे पास दो पोल है, साउथ नॉर्थ, और ये हमारा इक्वेटोरियल पॉइंट यहाँ पे हो है पी, जो कि डिस्टेंस are पे है। तो यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड होगा बी वन, यहाँ से एक मैग्नेटिक फील्ड होगा बी टू, और दोनों का रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होगा बी इक्वेटर पे। ठीक है, बी इक्वेटर पे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होगा। तो बी इक्वेटर के लिए क्या फॉर्मूला है, B equator is equal to same formula, सिर्फ टू नहीं आता इसमें, mu zero upon four pi, इसमें टू आता है, इसमें टू नहीं आता, इतना याद रखना है। Equator is equal to M R R square minus L square whole square. If R is very very greater than L, then B equator is equal to mu zero by four pi M R cube. अगर हम दोनों फॉर्मूला को जज करते हैं, दोनों फॉर्मूला को जज करते हैं, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को हम जज करते हैं, तो हम लिख सकते हैं B axis is equal to two times of B equator. ठीक है, देन अगर आर्बिट्ररी पॉइंट है, थर्ड अगर आर्बिट्ररी पॉइंट है, कहीं भी पॉइंट है, पॉइंट कहीं भी लिया, यहाँ हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है, यहाँ हमें आर्बिट्ररी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है। तो इस तरह से डायग्राम हमारे बुक में था कि इस तरह से, तो उसके लिए जो फॉर्मूला अप्लाई होता है B is equal to mu zero upon four pi, mu zero upon four pi M R cube, then under root one plus three cos square theta. Okay, ये फॉर्मूला हमें अप्लाई करना होता है। और एंगल अगर फाइंड आउट करना है तो हम क्या फाइंड करते हैं, एंगल फाइंड आउट करने के लिए हम फाइंड आउट करते हैं टैन अल्फा यहाँ या टैन थीटा, जो भी आप एंगल लेंगे हमें टैन फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ये तीन फॉर्मूला हमें याद रखना है। देन टॉर्क का formula, torque on a bar magnet, अगर external magnetic field, next torque अगर मैग्नेटिक फील्ड में हमने मैग्नेट को रखा है तो उसके ऊपर फोर्स अप्लाई होंगे इक्वल एंड अपोजिट, उसकी वजह से टॉर्क आएगा। तो डायरेक्टली फॉर्मूला लिखता हूँ, torque is equal to M B sine theta, ये हमारा फॉर्मूला है। ओके, और एम की जगह हम ये भी डाल सकते हैं dipole moment two L B sine theta. तो ये फॉर्मूला हमें याद रखना है। ठीक है, ये समझ में आ गया। देन हमने कुछ प्रॉपर्टीज या कुछ टर्म स्टडी किए थे कि फॉर्मूला था ट्वेल्थ में, हमें मैग्नेटिज्म में फॉर्मूला था, लेकिन उस फॉर्मूला को हम स्टडी नहीं करेंगे। एंड उसके बाद पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस था, ये भी हमें पता है। पैरामैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है, paramagnetic material weakly attract by magnet, ferro ferromagnetic material strongly attracted by magnet, then diamagnetic material strongly repel by magnet. तो ये प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए। देन हिस्ट्रेसिस ग्राफ आपको पता होना चाहिए। हिस्ट्रेसिस में क्या, वो एक्सप्लेन अभी मैं नहीं कर सकता या, क्योंकि वो एक्सप्लेन करने के लिए बहुत बड़ा, हमने ऑलरेडी हमारे वीडियो अपलोडेड है हिस्ट्रेसिस और इसके ऊपर, तो आप वो देख सकते हैं, लेकिन डिटेल में यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो आपको उसके कंसेप्ट पता होना चाहिए, रिटेंटिविटी क्या होती है, कोर्सिविटी क्या होती है, तो वो कंसेप्ट याद कर लो। देन कुछ और कंसेप्ट है इसमें कि मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म में और एक कंसेप्ट है, that is intensity of magnetization. Intensity of magnetization, या मैग्नेटाइजेशन जिसे कहा जाता है, या क्या कहा जाता है, मैग्नेटाइजेशन। अब इसे हम आई से इंडिकेट करता हूँ, मैं किससे, बुक में एम से इंडिकेट है, इसको आई से इंडिकेट करता हूँ। तो I is equal to that is magnetic dipole moment per unit volume, magnetic dipole moment per unit volume, ठीक है, magnetic dipole moment per unit volume, ये होगा हमारा मैग्नेटाइजेशन का फॉर्मूला। या दूसरा भी फॉर्मूला है M upon M B A B है, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला है हमारा एम बाय ए एरिया, ठीक है, ये हो गया। देन मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी, इसका यूनिट क्या होगा, ऐसा unit ampere per metre. Then magnetizing intensity, magnetising, okay, दोनों में डिफरेंस देखो, ये मैग्नेटाइजेशन है, ये मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी है। इसको हम एच से इंडिकेट करते हैं, and H is equal to N I, H is equal to N I. ये भी कंसेप्ट हमें पता है। इसका यूनिट क्या होता है, एम्पियर पर मीटर। इसका भी यूनिट क्या होता है, एम्पियर पर मीटर होता है। Then permeability, next permeability mu से इंडिकेट किया जाता है इसको, mu is equal to B by H, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। देन रिलेटिव, इसमें भी रिलेटिव परमिटिविटी आती है, mu R, relative permeability, relative permeability that is mu by mu zero और B by B zero, B by B zero, ये फॉर्मूला अप्लाई होता है। Then magnetic susceptibility, magnetic susceptibility का से इंडिकेट किया जाता है मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी को, दैट इज वन अपॉन एच। तो ये सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, ये सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। देन वो डेरिवेशन भी आपको पता होना चाहिए जो मैग्नेटिज्म में दिया गया है। अब आते हैं हम PYQs पे हमारे, ठीक है। तो देखो हमारा पहला PYQ हमें दिया गया है, a bar magnet of length X and magnetic dipole moment capital M is bent in a form of an arc which is a part of circle with center O as shown in a figure. The new magnetic dipole moment will be. अब देखो मैंने फिगर ड्रॉ नहीं किया है, अभी आपके सामने ही ड्रॉ करता है इसको, फिगर को, ठीक है। तो फिगर कैसे हमें दिया गया है, ये हमारा बार मैग्नेट इस तरह से, ठीक है, ये दो पोल है और यहाँ हमारे सेंटर यहाँ दिया गया है, ये हमारा सेंटर ओ है, ये साइड और ये साइड सेम है और दोनों में एंगल है 60 डिग्री। एंगल कितना है 60 डिग्री और इसका लेंथ कितना है एक्स। ये हमें डायग्राम दिया गया है। तो अगर हम इस डायग्राम को जज करते हैं, इस डायग्राम को अगर हम जज करते हैं तो देखो इस डायग्राम को हम सिंपली अप्लाई कैसे करेंगे। तो यहाँ हम आंसर फाइंड आउट करने के लिए पहले डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा बार मैग्नेट है एक्स और ये हमारे दो रेडियस होंगे। सेंटर से जो लाइन ड्रॉ होती है उसे हम क्या कहते हैं, रेडियस। यहाँ एंगल क्या है 60 डिग्री। अगर मैं ये भी लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ तो ये अब इक्विवेलेंट ट्रायंगल हो जाएगा, तीनों साइड इक्वल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, तीनों साइड क्या होगा इक्वल। तो अब ये साइड भी आर होगा, ये साइड भी क्या होगा आर होगा। यहाँ हम पहला फॉर्मूला यूज करेंगे, हमें फाइंड आउट क्या करना है, द न्यू मैग्नेटिक मोमेंट। अब मैग्नेटिक मोमेंट जब हमने बेंड किया है तो मैग्नेटिक मोमेंट अब क्या होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। तो पहला हम फॉर्मूला आर्क वाला यूज करेंगे, arc is equal to R theta. X हमारा आर्क है, R is equal to R theta. तो अब देयरफॉर अब देखो इसी को हम कैसे लिखेंगे, आर इंटू थीटा का वैल्यू क्या है 60, 60 means 60 in terms of pi हम कैसे लिखेंगे पाई बाई थ्री, क्या लिखेंगे pi by three. And therefore R is equal to क्या होगा three x by pi, three x by pi. R का वैल्यू हमें पता चल गया। अब हम आते हैं magnetic, new magnetic dipole moment. Magnetic dipole moment का definition, pole strength distance between two pole, distance between two pole कितना है आर, कितना है आर इंटू आर। अब आर का वैल्यू तो हमने फाइंड आउट किया, पुट कर दो, क्या होगा एम इंटू आर का value three x by M. But अब जब बार मैग्नेट सीधा था इस तरह से, इसका लेंथ एक्स था, दो पोल के बीच का डिस्टेंस कितना था एक्स था, तब हमारा मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या होगा m is equal to M into x, M into x. तो यहाँ देखो एम इंटू एक्स का वैल्यू हम क्या पुट करेंगे कैपिटल एम। तो अब यहाँ होगा m dash is equal to, ये पाई है, यहाँ m dash is equal to three M, three M upon pi, three M upon pi. तो कहाँ है ये formula three M upon pi, तो दे देखो बी वाला आंसर करेक्ट होगा, बी वाला आंसर करेक्ट होगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो पहले जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट था वो एम था, जैसे हमने मैग्नेट को बेंड किया तो न्यू मैग्नेटिक मोमेंट क्या आया m dash is equal to three M by three M by pi, three M by pi. ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे। देखो अब हमें क्या नेक्स्ट हम क्या दिया गया है, a circular loop and a square loop is form is form two wires is formed from two wire of same length and cross section area, same current is passed through them, then the ratio of their dipole moment is, ratio of their dipole moment is. अब कॉइल के लिए, okay, dipole moment of coil, dipole moment of coil क्या है formula? Dipole moment of coil M is equal to N I A, ये फॉर्मूला हमें अप्लाई करना। अब देखो दोनों में करंट सेम कर रहा है और क्रॉस सेक्शन एरिया दोनों सेम है, तो आई और ए सेम है हमारे लिए। ओके, अब हम हमें क्या कहा है, same length and cross length same है हमारा, क्रॉस सेक्शन एरिया सारा सेम है, करंट भी सेम फ्लो कर रहा है, सिर्फ शेप क्या है अलग अलग है, शेप क्या है अलग अलग है। तो अब आते हैं शेप, पहला कौन सा शेप है, circular, for circular coil, for circular coil. अब सर्कुलर कॉइल लेंथ कितना है हमारा, circular loop form from the two. अब देखो हम वायर ले रहे हैं, ये है हमारा वायर जिसका लेंथ है एल, जिसका लेंथ कितना है एल। अब इस इससे हम क्या बना रहे हैं, सर्कुलर लूप, इससे हम क्या बना रहे हैं अब, सर्कुलर लूप। देखो हमने ये सर्कुलर लूप बना लिया। अब इसका सरकमफरेंस क्या है, एल, इसका सरकमफरेंस जितना लेंथ उतना सरकमफरेंस, इसको हमने सर्कल में बेंड किया। तो अब देयरफॉर हम कहेंगे L is equal to two pi R and therefore R is equal to L divided by two pi, L divided by two pi. Therefore अब हमारा magnetic dipole moment for coil क्या आएगा, magnetic dipole moment for coil, so magnetic moment M one is equal to, formula क्या है, एन आई ए, एरिया का formula pi R square, so N I pi का value, sorry pi as it is, R का वैल्यू क्या है हमारा, L square by four pi square, तो ये पाई कट गया, therefore M one is equal to N I L square divided by four pi. Okay, ये आ गया हमारा magnetic dipole moment for circular coil. अब इसी वायर को हमने बेंड किया स्क्वायर लूप में, फॉर स्क्वायर लूप, तो इसको हमने स्क्वायर लूप में बेंड किया, तो ये क्या होगा, L by four, L by four, L by four, L by four. Then same formula magnetic moment for square loop के लिए क्या होगा, एन आई, एरिया क्या होता है स्क्वायर लूप का, L by four square, side square होता है ना, साइड स्क्वायर, तो साइड का हमने स्क्वायर कर लिया, तो क्या होगा, M two is equal to N I L square by sixteen. अब दोनों को डिवाइड कर दो, therefore M one divided by M two. M one का वैल्यू क्या है, N I L square by four pi divided by N I L square by sixteen. तो N I N I cut हो गया, L square L square cut हो गया। ओके, तो अब आंसर क्या आया, therefore answer is four by pi. क्या आया आंसर, फोर बाय पाई है आंसर, फोर बाय पाई। ये देखो डी आंसर हमारा करेक्ट होगा, फोर बाय पाई। समझ में आ गया किस तरह से सॉल्व करना है। नेक्स्ट सम पे आते हैं अब हम। नेक्स्ट सम हमें क्या दिया गया है, the magnetic moment of electron due to orbital motion is proportional to. ये तो सिंपल प्रॉब्लम है, बोर मैग्नेटॉन वाला प्रॉब्लम है। ठीक है, बोर मैग्नेटॉन आपने सुना होगा। Magnetic dipole moment M is equal to, M is equal to E formula, अगर आप फॉर्मूला लिखोगे E N H divided by E N H divided by four pi M E या एम, तो इसमें देखो ई कांस्टेंट है, एच कांस्टेंट है, तो हम कहेंगे M is directly proportional to N. बाकी सारे टर्म कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये तीनों टर्म कांस्टेंट है। So M is directly proportional to principal quantum number. तो डी आंसर हमारा करेक्ट होगा। सिंपल सम था, ऐसा MHT-CET में पूछा जाता है। नेक्स्ट सम पे आते हैं अब हम। A magnet is placed perpendicular to the uniform magnetic field of strength 7 into 10 raised to minus 4 Weber per meter square. Experience a couple of moment. Couple of moment means torque. 14 into 10 raised to minus 5 Newton meter. The magnetic moment of the magnet will be. Magnetic moment of magnet will be. तो एक मैग्नेट को मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया, ये मैग्नेटिक फील्ड है और इसमें मैग्नेट को परपेंडिकुलर रखा गया है 90 डिग्री में। तो हमें थीटा का एंगल तो मिल गया, theta is equal to 90 degree, theta is equal to and sine 90 is equal to 1, sine 90 is equal to 1। तो ये तो चला गया। अब हमारा फॉर्मूला क्या है, torque is equal to M B sine theta. अब एम का वैल्यू हमारे पास है, एम का वैल्यू क्या है, एम यूनिफॉर्म फील्ड स्ट्रेंथ, तो बी का वैल्यू दिया है और एम का एक्सपीरियंस कपल ऑफ मोमेंट और टॉर्क का वैल्यू दिया, और हमें फाइंड क्या करना है, मैग्नेटिक मोमेंट, हमें एम फाइंड आउट करना है। तो टॉर्क का वैल्यू पुट कर दे, क्या है, 14 into ten raise to minus five, M find out करना है, बी का वैल्यू कितना है, seven into ten raise to minus four, और साइन का वैल्यू तो वन है, साइन का वैल्यू वन है। अब देखो आगे इजी प्रॉब्लम है, इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो m is equal to क्या होगा, फोर्टीन बाई सेवन इंटू ये ऊपर चला गया टेन, ये आएगा कितना आएगा, ये माइनस फोर ऊपर चला गया तो ये हो गया माइनस वन, तो ये सेवन टू ज़ा, तो ये आएगा zero point two ampere metre square. ठीक है, तो आंसर डी हमारा क्या है, करेक्ट है, zero point two ampere metre square. Next sum, next sum हमें क्या दिया है देखो, नेक्स्ट सम हमें दिया है a magnetic needle of magnetic moment six point seven into ten raise to minus two ampere metre square. Okay, magnetic moment हमें दिया गया है, क्या दिया गया है, मैग्नेटिक मोमेंट मींस एम का वैल्यू हमें दिया गया है, and moment of inertia I is equal to 7.5 into 10 raised to minus 6 kg meter square is performing simple harmonic oscillation in a magnetic field of 0.01 Tesla. तो B का वैल्यू भी हमें दिया गया है। Time taken for 10 oscillation, so time period हमें फाइंड आउट करना है। टाइम पीरियड का फॉर्मूला हमारे पास है under root I divided by M B, under root I divided by M B. अब देखो आई का वैल्यू हमारे पास है, आई का वैल्यू कितना है seven point five into ten raise to minus six divided by M का वैल्यू, एम का value six point seven into ten raise to minus two into B का value ten raise to minus two tesla, ten raise to minus zero point zero one means ten raise to minus two tesla. अगर हम इसे सॉल्व करते हैं, आप इसे सॉल्व करोगे और स्क्वायर रूट निकालोगे तो आंसर आता है नियर अबाउट zero point six six five. कितना आता है, zero point six six five. अब ये हो गया वन ऑसिलेशन के लिए, हमें कितने ऑसिलेशन के लिए फाइंड करना है, ten oscillation. So time period for ten oscillation is T into ten, T into ten that is six point six five second. Answer होगा सी हमारा six point six five second. Okay, next sum पे आते हैं। अब हम नेक्स्ट सम पे आते हैं, क्या कहा है, a bar magnet has length, bar magnet has length three centimetre, cross section area means हमें लेंथ दिया गया है, cross section area two centimetre square, magnetic moment means small M दिया गया है, magnetic moment three ampere metre square, the intensity of magnetization of bar magnet, हमें क्या पूछा है, intensity of magnetization. Intensity of magnetization means हम आई से इंडिकेट किया था, जिसको I is equal to M by V, अब m का वैल्यू तो हमारे पास है, ये है हमारा m, m का वैल्यू कितना है 3। देन v का value volume area into length, area into length, length का वैल्यू 3 into ten raise to minus two क्योंकि सेंटीमीटर में है, इंटू एरिया, एरिया का वैल्यू क्या होगा, एरिया का वैल्यू 2 into ten raise to minus four क्योंकि सेंटीमीटर स्क्वायर है तो ten raise to minus four होगा, ठीक है। तो अब 3 3 cut, I is equal to क्या बचा, one by two into ten raise to minus six ऊपर चला गया तो प्लस सिक्स होगा, तो ये होगा I is equal to zero point five into ten raise to six. Answer है कहीं? Okay, five into ten raise to five है तो इसको मल्टीप्लाई कर दो टेन से, तो five into ten raise to five ampere metre. तो आंसर क्या आएगा, D five into ten raise to five ampere metre, ये हमारा आंसर आएगा, ठीक है। इजी इजी सम है इसमें। नेक्स्ट क्या कहा है, an iron rod is place parallel to the magnetic field of intensity two two thousand ampere meter. The magnetic flux through the rod is, magnetic flux through the rod is 6 into 10 raised to minus 4 Weber. Magnetic field intensity दी है, magnetic field intensity means हमें H दिया गया है, हमें क्या दिया गया है, H दिया गया है। देन हमें कहा गया था the magnetic flux through the rod means phi is equal to हमें दिया गया है, and its cross section area A हमें दिया गया है। The magnetic permeability of the rod in weber per ampere metre is equal to, तो सिंपली हमें क्या फाइंड आउट करना है, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी हमें फाइंड आउट करना है। तो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी क्या होती है, बी बाय एच, क्या होती है, बी बाय एच। लेकिन बी का फॉर्मूला डायरेक्ट नहीं दिया है। बी क्या होता है, magnetic flux upon area upon H. तो मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू अब हमारे पास है, मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू कितना है, six into ten raise to minus four into area का वैल्यू, एरिया का value three, three into ten raise to minus four centimetre square है, तो इसको कन्वर्ट कर दिया। और एच का value, H is equal to H divide में two into ten raise to three, तो ये थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये कट हो जाएगा, बचा सिर्फ power, okay, ten raise to minus four और ये माइनस वन ऊपर चला जाएगा, ten raise to plus one हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ten raise to minus three, कितना होगा, ten raise to minus three.
सी आंसर करेक्ट होगा। ठीक है, समझ में आ गया, इजी सम है। नेक्स्ट सम पे आते हैं हम। नेक्स्ट सम में क्या कहा है, the chi one and chi two are the susceptibility of paramagnetic material at temperature T1 Kelvin and T2 Kelvin respectively. Then इसमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट होगा? तो ससेप्टिबिलिटी और टेम्परेचर में रिलेशन है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, हमें पता है susceptibility is inversely proportional to temperature. तो ये होगा chi 1 के लिए T1 and for chi 2 it is equal to T2। तो अगर हम दोनों को डिवाइड करते हैं, दोनों को डिवाइड करते हैं, chi 1 by chi 2 is equal to T2 by T1, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, देयरफॉर आंसर बी करेक्ट होगा। आंसर बी क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट सम पे आते हैं हम। नेक्स्ट सम हमें क्या दिया गया है, hysteresis of a loop for two magnetic material A and B are given below. देखो हिस्ट्रेसिस के लूप हमें दिए गए हैं। देखो यहाँ रिटेंटिविटी ज़्यादा है, कोर्सिविटी भी ज़्यादा है, यहाँ रिटेंटिविटी कम है, कोर्सिविटी कम है, ये आपको पता होना चाहिए। These material are use to make magnet for the electric generator, transformer core and electromagnetic core, then it is, then it is proper to use. अब देखो हमारे पास दो मटेरियल है, इसका यूज किसके लिए किया गया, इलेक्ट्रिक जनरेटर के लिए किया गया, ट्रांसफार्मर के कोर के लिए किया गया और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कोर के लिए किया गया। तो अब इन दो मटेरियल में से कौन सा मटेरियल इन तीनों को सूट कर रहा है, तीनों में से किसको सूट कर रहा है? तो देखो ऑप्शन देखो, A for electromagnet and B for the electric generator. देखो इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए रिटेंटिविटी कम होनी चाहिए और कोर्सिविटी भी कम होनी चाहिए, तो ये हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, लेकिन ए में रिटेंटिविटी ज़्यादा है तो ये ऑप्शन रॉन्ग होगा। Then A is for transformer and B is for electric generator. A transformer के लिए रिटेंटिविटी हाई होनी चाहिए है, बी जनरेटर के लिए बी देखो रिटेंटिविटी कोर्सिविटी, तो ये आंसर हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। तो इसके लिए आपको वो हिस्टेरिसिस वाला कंसेप्ट अच्छे से पढ़ना होगा। बाकी बी फॉर इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए नहीं यूज कर सक-, इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए यूज कर सकते हैं हम, देन जनरेटर के लिए नहीं यूज कर सकते, और ये ए भी हम दोनों के लिए यूज ट्रांसफार्मर और इलेक्ट्रिक जनरेटर के लिए नहीं कर सकते, तो बी आंसर हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, तो यहाँ हमारा magnetism चैप्टर प्लस PYQs हमने फिनिश कर लिए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में नया चैप्टर हम स्टडी करने वाले हैं MHT-CET पे, और उसका भी PYQ स्टडी के लिए करेंगे। अगर आपको समझ में आया, अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.